किसी भी organisation में एम्प्लॉय कैसा काम करेगा, एम्प्लॉय अपने काम में कितना एफर्ट लगाएगा, यह उसके Motivation लेवल पर डिपेंड करेगा। किसी भी organisation में एम्प्लॉय जितना मोटिवेटेड होगा वह उतने एफर्ट के साथ organisation में काम करेगा। individual के अंदर का नीड, desire, वांट और ड्राइव्स को दिखाता है Motivation. Motivation उस प्रोसेस को कहेंगे जिसके माध्यम से एम्प्लॉय को काम करने के लिए प्रेरित किया जाता है ताकि एम्प्लॉय अपने काम को बेस्ट तरीके से पूरा कर सके। एम्प्लॉय को मोटिवेट करने के लिए मैनेजर को वर्कर का नीड को पहचानना होता है और उसे काम करने के लायक एनवायरनमेंट और इंसेंटिव्स प्रोवाइड करना होता है। मोटिवेटेड एम्प्लॉय हमेशा अपने काम से सेटिस्फाइड रहता है। चलिए आगे बढ़ते हैं और Motivation के डेफिनेशन को देखते हैं। Motivation वह प्रोसेस है जिसमें लोगों को प्रोत्साहित किया जाता है ताकि वे काम करें और अपने डिजायर्ड गोल को अचीव कर सके। Motivation को ऐसा प्रोसेस कहा जा सकता है जो एम्प्लॉय को प्रेरित करता है ताकि वे अपने काम को इस तरह से करें जिससे वे अपने नीड्स और desire को सेटिस्फाई कर सकें। Motivation की कुछ विशेषताएं होती हैं। चलिए एक एक कर उन विशेषताओं को, उन फीचर्स को देखते हैं। पहला है साइकोलॉजिकल कंसेप्ट, मनोवैज्ञानिक धारणा। Motivation एक मनोवैज्ञानिक धारणा है, साइकोलॉजिकल कंसेप्ट है। मेनली Motivation एम्प्लॉय के भीतर से आता है और किसी भी एम्प्लॉय पर Motivation जबरदस्ती थोपा नहीं जा सकता। नीड जैसे कि फूड, खाना, शेल्टर, कपड़े आदि लोगों को काम करने के लिए मोटिवेट कर सकते हैं, या ईगो को सेटिस्फाई करना, दूसरों से पहचान पाने की इच्छा भी लोगों को काम करने के लिए मोटिवेट कर सकता है। दूसरा फीचर है एक कंटिन्यूअस प्रोसेस, एक लगातार चलने वाला प्रक्रिया। Motivation एक कंटिन्यूअस प्रोसेस होता है। एक काम पूरा हो जाने के बाद इंडिविजुअल दूसरे काम के लिए मोटिवेटेड होता है। एक नीड जब सेटिस्फाई हो जाता है फिर इंडिविजुअल दूसरे नीड की ओर बढ़ता है। तो हम लोग कह सकते हैं कि Motivation एक नेवर एंडिंग प्रोसेस है, कभी ना खत्म होने वाला प्रक्रिया है। अगला फीचर है बिहेवियर, व्यवहार। Motivation लोगों को इस तरह से प्रभावित करता है ताकि वे अपने गोल्स को अचीव करने के लिए काम करें। मोटिवेटेड व्यक्ति को ज्यादा सुपरविजन की आवश्यकता नहीं होती है और कम गाइडेंस मिलने पर भी मोटिवेटेड एम्प्लॉय, मोटिवेटेड व्यक्ति अच्छे से काम कर पाता है। अगला फीचर है एक कॉम्प्लेक्स प्रोसेस, एक जटिल प्रक्रिया। Motivation एक कॉम्प्लेक्स प्रोसेस होता है, एक जटिल प्रक्रिया होता है। मैनेजर को Motivation प्रोवाइड करने के लिए एम्प्लॉय के नेचर के बारे में जानना जरूरी होता है। अलग अलग एम्प्लॉय का नीड अलग अलग होता है। किसी एम्प्लॉय को Motivation पैसे से मिलता है, किसी एम्प्लॉय को Motivation रिकॉग्निशन से, पहचान से मिलता है। एम्प्लॉय के इसी नीड को समझकर मैनेजर को Motivation प्रोवाइड करना चाहिए ताकि एम्प्लॉयज मोटिवेटेड रहें और Motivation के साथ काम करें। अगला फीचर है यूटिलाइजेशन ऑफ रिसोर्सेज, संसाधन का उपयोग। Motivation रिसोर्सेज को, संसाधन को यूटिलाइज करने में हेल्प करता है।
अगर एम्प्लॉइज को प्रॉपर Motivation प्रोवाइड किया जाता है तो वे रिसोर्सेज को वेस्ट नहीं करते और रिसोर्सेज को प्रॉपरली यूटिलाइज करते हैं, ताकि ऑर्गेनाइजेशन अपने गोल्स को तो अचीव करे ही और साथ ही साथ ऑर्गेनाइजेशन के रिसोर्सेज का उपयोग सही से हो सके। मोटिवेटेड एम्प्लॉय हमेशा यह प्रयास करता है कि मिनिमम रिसोर्सेज का उपयोग करके ऑर्गेनाइजेशन का मैक्सिमम गोल अचीव हो सके। अब तक हम लोगों ने जाना Motivation क्या होता है और Motivation की विशेषताएं क्या क्या होती हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं और एक एक कर Motivation के इंपॉर्टेंस को पढ़ते हैं। पहला है proper utilization of human resources. किसी भी ऑर्गेनाइजेशन को ह्यूमन रिसोर्सेज यानी एम्प्लॉइज की आवश्यकता होती है अपने एक्टिविटीज को परफॉर्म करने के लिए। Motivation की सहायता से एम्प्लॉइज को काम करने के लिए एनकरेज किया जा सकता है, प्रेरित किया जा सकता है, ताकि एम्प्लॉय इस तरह से काम करे जिससे ऑर्गेनाइजेशन अपने गोल्स और ऑब्जेक्टिव्स तक पहुंच सके। अगला इंपॉर्टेंस है efficiency of the employee. Motivation की सहायता से एम्प्लॉय के अंदर काम करने की इच्छा शक्ति को जगाया जा सकता है, काम करने का will power को जगाया जा सकता है। जब एम्प्लॉय के अंदर काम करने की इच्छा शक्ति जागती है तो वह अपने काम को और भी बेहतर तरह से परफॉर्म करता है, जिससे काम करने में लगने वाला कॉस्ट भी रिड्यूस होता है और एम्प्लॉय का एफिशिएंसी भी बढ़ता है। अगला इंपॉर्टेंस, अगला महत्व है परफॉर्मेंस लेवल। परफॉर्मेंस का स्तर। एम्प्लॉय जितना अधिक मोटिवेटेड रहेगा उसका परफॉर्मेंस का लेवल उतना ऊंचा रहेगा। वहीं दूसरी ओर अगर एम्प्लॉय में काम से जुड़ा Motivation कम रहेगा तो उसके परफॉर्मेंस का लेवल में भी कमी देखने को मिलेगी। मोटिवेटेड एम्प्लॉय के अंदर नेगेटिव फीलिंग नहीं रहती है तो वह बात बात पर कंप्लेन नहीं करता, बहाने नहीं बनाता और एम्प्लॉय काम को और भी बेहतर तरह से समझने का प्रयास करता है। अगला इंपॉर्टेंस, अगला महत्व है एक्सेप्टिंग चेंजेस। ऑर्गेनाइजेशन में बहुत सारे एम्प्लॉइज को बदलाव पसंद नहीं होता, क्योंकि एम्प्लॉइज को ऐसा लगता है कि वे बदलाव के हिसाब से अपने आप को ढाल नहीं पाएंगे। ऑर्गेनाइजेशन को एम्प्लॉइज को ट्रेनिंग देकर मोटिवेट करना चाहिए, जिससे एम्प्लॉइज ऑर्गेनाइजेशन में पॉजिटिव चेंज को एक्सेप्ट करें और एम्प्लॉइज को जब ट्रेनिंग मिलता है तो एम्प्लॉइज बदलाव के हिसाब से अपने आप को ढाल भी पाते हैं। अगला इंपॉर्टेंस है गोल ऑफ the organisation. हमने अभी पढ़ा कि एम्प्लॉय जब मोटिवेटेड होता है तो उसके भीतर काम करने की इच्छा शक्ति जगती है। इसके अलावा मोटिवेटेड एम्प्लॉय ऑर्गेनाइजेशन के गोल्स यानी लक्ष्य के प्रति काम करता है। वह बाकी एम्प्लॉयज के साथ कोऑर्डिनेशन बैठाकर, समन्वय बैठाकर काम करने का प्रयास करता है ताकि ऑर्गेनाइजेशन के काम को सटीक तरह से पूरा किया जा सके, बेहतर तरह से पूरा किया जा सके। अगला महत्व, अगला इंपॉर्टेंस है एब्सेंटिज्म ऑफ the employee, जब एम्प्लॉय मोटिवेटेड होता है तो वह छुट्टी कम लेता है और समय पर काम में आता है, क्योंकि मोटिवेटेड एम्प्लॉय काम करने के लिए हमेशा तैयार रहता है। तो ऑर्गेनाइजेशन एम्प्लॉयज को काम से जुड़ा Motivation प्रोवाइड कर उनका एब्सेंटिज्म कम कर सकता है। अगला इंपॉर्टेंस है इंक्रीजिंग आउटपुट। अभी हम लोगों ने देखा कि Motivation की वजह से एम्प्लॉय अपने काम को और भी एफिशिएंसी के साथ पूरा करता है और काम में कम एब्सेंट होता है। इससे होता यह है कि ऑर्गेनाइजेशन का रिसोर्सेज सही से यूटिलाइज हो पाता है और पहले की तुलना में काम से जुड़ा आउटपुट भी बढ़ता है। अगला महत्व है स्टेबिलिटी। मोटिवेटेड एम्प्लॉय कभी भी नए बदलाव का विरोध नहीं करता, बल्कि अपने आप को सिचुएशन के हिसाब से ढालने का प्रयास करता है। अब आवश्यक बदलाव की वजह से ऑर्गेनाइजेशन सिचुएशन के हिसाब से अपने आप को अपडेट रख पाता है। इससे ऑर्गेनाइजेशन में स्टेबिलिटी बनी रहती है।